Audio Jungle.
Self service Kaushal and now watching Programmers Bhava. आज हम लोग जिस सेक्शन को देखने जा रहे हैं इसमें देखेंगे C Language के थ्रू हम ATM Simulator कैसे बना सकते हैं। यानी ATM में जैसे हम लोग विड्रॉ डिपॉजिट करते हैं और कैश डिपॉजिट करते हैं और कैसे बैलेंस चेक करते हैं, पिन नंबर कैसे चेक कर सकते हैं, तो ये सारे कुछ ऑप्शंस हम लोग क्रिएट करके देखेंगे। तो ये एक mini project के रूप में होने वाला है जिसको आप अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हैं अपने रिज्यूम को और इम्प्रूव करने के लिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि ATM मैनेजमेंट सिस्टम कैसे बनेगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसका एक फीड स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं कि हमें ATM बनाने के लिए क्या करना होगा। ठीक है, तो क्या-क्या फीचर्स हम रखेंगे पहले ये डिज़ाइन कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग आते हैं बात करते हैं यहाँ पे। तो मैंने बोला ATM Simulator, सिमुलेटर ये जो है इसमें हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं। इसमें सबसे पहला काम हम लोग एक रखेंगे विड्रॉ, कैश विड्रॉ। तो ये क्या हो गया, कैश विड्रॉ पहला पार्ट। दूसरा पार्ट जो होगा, यानी कैश विड्रॉ के बाद जो दूसरा पार्ट आएगा वो होगा कैश डिपॉजिट। ठीक है, तो कुछ ATM में हम लोग पैसे भी डिपॉजिट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने क्या बोला, कैश डिपॉजिट, डिपॉजिट्स, डिपॉजिट। ठीक है, ATM cash deposit and then third है चेक बैलेंस, बैलेंस या balance inquiry and fourth part होगा पिन चेंज। ठीक, ये टोटल हम लोग चार फॉर्मेट्स हम लोग यानी कि चार टास्क हम लोग परफॉर्म करके देखेंगे, जिसमें जब हम लोग विड्रॉ की बात करेंगे तो विड्रॉ में कुछ वैलिडेशंस लगाएंगे। पहला, आपने देखा होगा कभी भी हम ATM से पैसा निकालते हैं तो जो मैक्सिमम लिमिट है विड्रॉ करने की एक बार में वो टेन थाउजेंड है। तो यानी मैक्स लिमिट हम लोग सेट करेंगे, जैसा कि ATM में होता है वो टेन के हम सेट करेंगे। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस प्रोजेक्ट में हम लोग वो सारे Validation देखें जो ATM में लगाए जाते हैं। Every time, every time action perform होने के बाद सेशन डिस्ट्रॉय होगा, और सेशन मेंटेन डिस्ट्रॉय करने के लिए आपने देखा होगा यहाँ पर सेशन डिस्ट्रॉय तो नहीं कर सकते, बट उसके लिए हम लोगों ने क्या देखा है, पिन आस्क करता है, यानी आपसे asking for a pin, asking the pin again. ठीक है, तो आपने देखा कि ये भी हम लोग करके देखेंगे हर बार। तीसरा पार्ट क्या होगा, कभी भी अमाउंट निकालते समय एक पॉइंट ये याद रखना है कि कभी भी जो अमाउंट आप निकाल रहे हो वो कभी भी बड़ा नहीं हो सकता आपके अकाउंट बैलेंस से। ठीक है, तो ये भी हम लोगों को Validation लगाना है। ऐसा भी नहीं हो सकता कि भाई आपने जो अमाउंट मांगा वो हमारा जो मेन बैलेंस है उससे ज़्यादा हो जाए, तो ये चीज़ अलाउ नहीं है, यानी इसको भी हम लोग चेक करेंगे, नॉट अलाउ होना चाहिए, ठीक है। दूसरा एक और पॉइंट हो सकता है डी। अब तीसरा चौथा जो पॉइंट हो सकता है वो ये हो सकता है कि पता चला कोई बैलेंस निकालने हमारे पास आया, उसने कहा मुझे एक सौ बीस रुपये चाहिए, वन ट्वेंटी, या उसने वन वन एक सौ ग्यारह रुपये मांग लिए, तो क्या ये एटीएम में विड्रॉ हो सकता है? नहीं हो सकता, विड्रॉ हम कर ही नहीं पाएंगे। एक सौ ग्यारह रुपये कैसे निकालेंगे, एक सौ बीस रुपये कैसे निकालेंगे? तो यानी कि जो भी वैल्यूज़ निकलती हैं वो हंड्रेड के मल्टीपल्स होनी चाहिए, यानी values must be multiple, multiple of hundred. तो ये हम लोग फोकस करेंगे, यानी टोटल हम कैश विड्रॉ में चार वैलिडेशंस लगा के देखेंगे। ऐसे ही सेम जब मैं कैश डिपॉजिट की बात करता हूँ तो कैश डिपॉजिट में आपने देखा होगा कई सारे डिपॉजिट में खास कोई वैलिडेशंस नहीं होते, बट जो भी विड्रॉ में डिपॉजिट करते हैं उसमें मैक्स लिमिट एक सेट होती है। तो हम लोग यहाँ पर एक मैक्स लिमिट सेट करेंगे। मैक्स लिमिट सेट करके हम लोग यहाँ बोलेंगे कि कम से ज़्यादा से ज़्यादा आप एक बार में ट्वेंटी के या टेन के एक बार में मैक्सिमम जमा कर सकते हैं। ये मैं एज्यूम करने के लिए, कभी भी आपने देखा होगा एक बार में आप पचास हज़ार से ज़्यादा डिपॉजिट करते हैं, विड्रॉ डिपॉजिट तो आप कितना भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर एक एज्यूम करने की कोशिश कर रहा हूँ कि बीस हज़ार से ज़्यादा एक बार में डिपॉजिट नहीं करते, इसका मैं Validation यहाँ पर लगाऊंगा। ऐसे ही check validation and then change the pin, pin change करेंगे एंड लॉग इन कराएंगे अगेन, और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो करंट हमारा जो पिन अपडेटेड पिन है उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, कैसे लॉग इन करेंगे, ठीक है। तो ये पूरा फॉर्मेट होगा जो हम लोग कवर करके देखेंगे। तो पूरा वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से देखिएगा, जिससे आपको ये सारे फीचर्स आप देखें। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, कैश विड्रॉ है, फिर कैश डिपॉजिट, बैलेंस चेक करना यानी हमारे अकाउंट में बैलेंस कितना है, और पिन जनरेशन। और पूरे में हम लोग क्या करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे सेशन जनरेट करेंगे। इंपॉर्टेंट क्या हमसे क्या है, इसके अलावा हमारे पास एक फीचर और है जो इसमें जोड़ना है, वो ये है कि आपने देखा होगा जब आप एटीएम में थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स क्या करते हैं, रॉन्ग पिन डालते हैं, अगर रॉन्ग पिन डालते हैं तो वो आपको लॉक करता है, यानी आपको रोक देता है और अगेन आपसे रीट्रांसमिट करता है, यानी कि एक बार आपको लॉग आउट कर देता है, बाहर भेज देता है। तो ये चीज़ भी हम लोग इसमें करके नहीं, नहीं हम काउंट भी करेंगे कि एटीएम का जो पिन नंबर है वो तीन बार अगर रॉन्ग होता है तो आपको बताता रहेगा कि आपने ये गलतियाँ करी। तो ये पूरा कोशिश हम लोग करते हैं कि इसको ट्राई करके इंप्लीमेंट करके दिखाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे इसको हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले हमने क्या किया, टर्बो C++ ओपन करते हैं। ये तो हो गया हमारा फॉर्मेट। इन सभी को ध्यान रखना है क्या क्या हम लोग करेंगे इसमें। तो मैंने यहाँ पर बोला टर्बो C++ टर्बो C++ पे गए, हमने इसको ओपन किया और ये हम लोगों ने केवल एक रेफरेंस के लिए रखा हुआ है जिससे हम लोग इसको देखते रहेंगे कैसे कैसे काम कर रहा है। ठीक है, ATM जनरेट करने वाला है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, S T D O dot H एक हेडर फाइल बनाई, हैज़ इंक्लूड लगाया और ये रहा कोनियो डॉट एच, एक हेडर फाइल और लगा लेते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ से मैंने क्या किया, वाइड मेन स्टार्ट किया और सबसे पहले <clears throat> यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, डबल वैल्यू बनाते हैं और यहाँ हम रखते हैं बैलेंस। ठीक है, तो बैलेंस अमाउंट हमने यहाँ पे लिया, क्लियर। एक बैलेंस अमाउंट होगा जिसमें मैंने स्टार्टिंग में मान लिया कि ये मेरे पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, बैलेंस चेक कर लिया। दूसरा पिन हमारे पास जो होगा, ठीक है, I N T pin जो हमारा सिस्टम पिन होगा, यानी जो हमारे पास स्टोर पिन है वो हमारे पास, मैंने इसको मान लिया, एज्यूम कर लिया कि वन फोर सिक्स नाइन, ये मैंने एज्यूम कर लिया। और एक गिवन पिन होगा जो यूज़र देगा, इसके लिए वेरिएबल बना लिया, यानी एक पिन मैंने एज्यूम कर लिया कि मेरे पास है और दूसरा पिन जो यूज़र से हम लेंगे। उसके बाद मुझे क्या चाहिए, काउंटिंग चाहिए, यानी जो आपने ट्राई किया, जो इनवैलिड काउंट है, यानी पिन ट्राई, इसकी वैल्यू मैंने क्या रख दिया, थ्री रख दिया कि थ्री टाइम्स ही हम क्या करेंगे, पिन को ट्राई करने देंगे। एंड उसके बाद क्या हो सकता है, एक अमाउंट नाम का वेरिएबल बना लेते हैं, क्योंकि हम पॉइंट में तो वैल्यू निकालेंगे नहीं, अमाउंट वैल्यू हो सकती है। और एक काम करते हैं कि हम लोग इसको एज ए अभी एज ए डबल की बजाय इंटीजर पे ही काम कर लेते हैं, ठीक है, या लॉन्ग इंटीजर पे काम कर सकते हैं। तो देखिए ज़रा, इसको मैं यही मान लेता हूँ, सब कुछ इंटीजर पर रख लेता हूँ, बाद में हम लोग इसको क्या करेंगे, अलग अलग वेरिएबल बना के देख लेंगे। तो बैलेंस बना लिया और बैलेंस में कितना रख दिया, टू फाइव ज़ीरो ज़ीरो रुपीज़, ठीक है। तो ये अमाउंट हो गया, बैलेंस हो गया, ये सब हो गया। चलिए अभी क्या करते हैं, यहाँ तक हमने रखता है, गेट सी एच किया और मैंने बोला कि सबसे पहले हमें क्या लेना है, यूज़र से प्रिंट पिन लेना है। तो मैंने बोला इंटर योर पिन, इसको मैंने कहाँ लिया, स्कैनएफ के थ्रू लिया, और पिन जो आएगा परसेंट डी के रूप में एंड जी पिन, यानी गिवन जो पिन है वो यूज़र द्वारा ये हुआ। अब इसमें दो ही बातें हो सकती हैं, या तो पिन जो हमारा स्टोर है और जो गिवन पिन है वो बराबर हो जाए, अगर बराबर हो जाए तो यूज़र के पास ऑप्शन देना है, इल्स क्या करना है, मैसेज देना है Printf invalid pin try again, और अगर ऐसा होता है तो एक मैसेज दे देते हैं printf welcome in programmers bhava ATM soft. ये एक मैसेज दे दिया सिंपल सा कि चलिए ये एक मैसेज दे दिया कि ये एक मैसेज आ जाए अगर पिन सही होता है तो slash N slash T slash T थोड़ा सा बीच में लाने के लिए, और यहाँ लास्ट में हम क्या करेंगे स्लैश एन लगा देंगे, ठीक है। तो इसका नाम रख देते हैं A T M dot C से सेव कर दिया, ओके टू डॉट सी, ठीक है। तो ATM नाम से हमने सेव कर दिया। अब सबसे पहले क्या करते हैं, ट्राई करते हैं यहाँ पे कि अगर ऐसा होता है तो क्या होगा। तो सबसे पहले रन कराया, इसने ATM पिन हमसे मांगा, इंटर योर पिन, मैंने यहाँ दिया one two three four, invalid pin, try again दे दिया। और अगर इसी चीज़ को मैं रन कराता और मैं बोलता one four six nine pin number था, ये किया तो welcome in programmers for ATM soft, ये हमारे सामने एक मैसेज आ गया जो हमें चाहिए था। अब मैं ये चाहता हूँ कि अगर तीन बार रॉन्ग होने पर इसको मैं बाहर भेजना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर यहाँ पर एक स्टार्ट लेवल बना लेता हूँ और बोलता हूँ कि अगर पिन ट्राई जो है, वैल्यू जो है इनवैलिड है, ठीक है, तो पिन ट्राई जो है हमारे पास उसको चेक करना है, तीन है हमारे पास, और हम लोग क्या करेंगे, जब तक इफ ऑलरेडी है तो माइनस करेंगे तो क्या होगा, ये तो छोटा ही होता चला जाएगा। तो हम लोगों ने गलती यहाँ पर कंडीशन नहीं रख दी कि हमें ये रखना है कि जब तक ये बड़ा या बराबर हो वन के तब तक इसको हमें चलाना है, ठीक है, यानी एक अटेम्प्ट तक हमें चलाना है, माइनस करते जाना है, इनवैलिड ट्राई अगेन। और साथ साथ हम लोग थोड़ा अगर इसको ऐसे रख दें, ट्राई अगेन नहीं, invalid pin and only percent D attempts attempts left, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करते हैं, पिन अंडरस्कोर ट्राई को प्रिंट करा देते हैं, ठीक है। अब ज़रा देखते हैं इससे क्या होगा। प्रोग्राम फिर से रन कराते हैं इस बार फिर से, और रॉन्ग पिन दे के देखते हैं। ये देखिए दिया, बता रहा है invalid pin only two attempts left, enter second pin, ये दिया only one attempt left, and देखिए वन ट्राई किया तो इसने ज़ीरो अटेम्प्ट लेफ्ट किया और हम बाहर आ गए, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लोगों ने क्या देखा कि अगर ऐसा कुछ करते हैं तो ये रॉन्ग दे रहा है। तो एक काम क्यों ना करें कि ये जो मैसेज आ रहा है इनवैलिड पिन में जीरो अटैम्प्ट भी हमें दे रहा है, यानी चार बार हमें दे रहा है। तो हम एक काम करते हैं, इस वाले कोड को यहाँ पर हम लोग रखेंगे, यहाँ पे इस जगह पर लिखेंगे if pin underscore try is greater than or equal to one अगर है तो ये तब तक काम करे, अदरवाइज ये एक बार माइनस होता चला जाए। क्लियर है? तो अब देखिएगा जरा इससे क्या होगा। इल्स पार्ट को हम लोग फिर से रन करके देखते हैं, यानी हमारा ये पहला Validation लग चुका है तीन बार पिन ट्राई करने का। तो ये मैंने यहाँ पर बोला ये only two attempts left, enter your pin, this one attempt left, और इसके बाद हम जब करेंगे तो ये सीधे बाहर आ जाएगा। ठीक है, और हम चाहते हैं इसके बाद एक मैसेज भी आ जाए कि भाई ठीक है ये काम हमारा हो गया, और उसमें क्या पास करना है, इसके अंदर एक नीचे से एक मैसेज प्रिंट कर देते हैं सिर्फ ये कि अगर हमारा काम हो गया और कुछ भी मैसेज नहीं आया तो फिर तो गड़बड़ है। तो slash n thanks for thanks for using ATM soft. ठीक, ये एक मैसेज दे देते हैं, और ये कब होगा जरा देखते हैं, एक बार फिर से रन कराते हैं। One two three, second attempt left, three four five, first attempt left, this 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 and ये। अब इससे क्या हुआ, इनवैलिड हो गया और थैंक्स फॉर यूजिंग। और एक थोड़ा सा मैसेज क्या है कि ये जो मैसेज आ रहा है ना बार बार, इसको हम स्लैश एन देते हैं जिससे ये न्यू लाइन आ जाए, और ये भी हम दे देते हैं यहाँ पर कि हर बार ये न्यू लाइन में मांगे। ठीक है, तो चलिए हमारा काम पहला वाला पॉइंट जो है, जो Validation हम लोग लगा रहे थे अटेम्प्ट के साथ, ये हमें पता चल रहा है कि ये अटेम्प्ट हमारा बाकी रह गया। ठीक है भाई, अब हमें सारी जो लॉजिक है वो यहाँ पे करनी है, यानी हमारा जो नीचे का पार्ट था वो हटाते हैं और हम पूरी कोडिंग यहाँ करेंगे। एक काम करते हैं, इस चीज़ को उठा लेते हैं यहाँ से, और हम चाहते हैं कि ये यहाँ पे हो, यानी सिर्फ एक बार आए। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं प्रिंटफ और यहाँ पर दे देते हैं डबल कोट्स में slash n slash t slash t welcome in programmers ATM soft. ये एक मैसेज दे दिया और यहाँ लगाया स्लैश एन, जिससे हमें न्यू लाइन मिल जाए। ठीक है, ये एक ही बार आना चाहिए। और इसके नीचे मैं चाहता हूँ कि अंडरलाइंस आ जाए, तो मैंने बोला कि ठीक है भाई, यहाँ पे क्या करते हैं, एक मैसेज इस तरीके जनरेट करा देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं स्लैश एन, जिससे ये न्यू लाइन आ जाए, और यहाँ पे स्लैश टी लगा देते हैं जिससे ये टैब के थ्रू आ जाए। अब दोबारा रन कराते हैं, इस बार प्रोग्राम को रन कराते हैं, अब आप यहाँ देखिए क्या आ रहा है message, welcome your in programmers bhava ATM soft, enter your pin 1234, invalid pin, only 2 attempts left, 456 only 1 attempt left and 1234। अगर मैं करता हूँ इंटर करूँगा तो ये आपको thanks for using ATM soft बता देगा और इनवैलिड पिन हमारा कंप्लीट हो गया, यानी कि हमारे पास अब कोई अटेम्प्ट नहीं बचा है। अब चलिए काम करते हैं। अगर मैं दोबारा रन कराता हूँ तो आप समझ गए होंगे कि ये पिन अगर जब इक्वल होगा तो क्या होगा। तो इस काम करते हैं, इसके अंदर एक मैसेज जनरेट कर देते हैं और वो मैसेज क्या होगा, मैसेज ये होगा कि अगर मैसेज ये होगा प्रिंट, अगर सब कुछ सही रहा तो हम यहाँ पे आएंगे और एक मैसेज देंगे वन फॉर, यहाँ पर भी स्लैश एन लगाते हैं और लिखते हैं one for cash withdraw slash N two cash deposit, ठीक है, फिर slash N third check balance. हम लोगों ने अभी देखा था ना कि क्या क्या रखना है, check balance slash N fourth यहाँ पर बोला pin change and fifth part दे देते हैं, स्लैश एन नहीं लगाते हैं, स्लैश एन लगा देते हैं और मैंने पिन में लिखा एग्जिट, ठीक है, एग्जिट स्लैश एन, क्लियर। और एक काम करते हैं, इस थोड़ा सा स्ट्रिंग बहुत बड़ी हो रही है तो मैं इसको ये ब्रेक कर देता हूँ और यहाँ पर हमें पता है कि जब कॉन्कैट करना होता है तो हम लोग इस तरीके लगा देते हैं, ठीक है। तो अब हमारा ये काम हो गया और यहाँ पर एक मैसेज फिर से देंगे और slash N enter your choice, और ये जो मैसेज है स्लैश एन के साथ साथ स्लैश टी लगा देते हैं जिससे ये एक मैसेज आ जाए। और यहाँ पर लगाएंगे हम लोग स्कैनफ परसेंट डी, एक चॉइस लेते हैं सी एच में, चॉइस नाम का वेरिएबल तो बनाया नहीं तो यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेते हैं सी एच नाम का, कॉमा किया, इस तरीके से परफॉर्म करेंगे। तो चलिए यहाँ तक हमारा काम हो चुका है और देखते हैं इससे क्या होने वाला है, ठीक है। हमारा एक चॉइस तक हो गया, रन कराते हैं, मैसेज तो आएगा welcome programmers bhava ATM soft enter your pin 1469, ये हमारा एटीएम था, पिन नंबर था और मैंने इसको टाइप किया तो ये आपके सामने एक मैसेज आ रहा है, cash withdraw, cash deposit, check balance, pin change and exit, enter your choice, ठीक है। मैंने यहाँ पर 1 दिया, हम बाहर आ गए क्योंकि अभी हमने कोई काम नहीं किया। चेक बैलेंस के पहले थोड़ा सा स्पेस की प्रॉब्लम है तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक चेक, चेक बैलेंस के पहले देख लेते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। स्पेस का इशू था, ये रहा, और हमने यहाँ पे क्या कर दिया, स्पेस को यहाँ पे हटा दिया, ठीक है। अब आप देखिए क्या हो रहा है, यहाँ तक का काम हो गया और हमें पता है जब हमारे पास ये काम हो गया तो यहाँ पर हम लोग क्या लगाएंगे, switch case लगाएंगे, ठीक है।
ठीक। और यहाँ पर चॉइस को हमने पास कर दिया, कर्ली ब्रेस लगाते हैं, ये हमने बंद किया। और एक काम करते हैं, हम लोग बंद करते समय बताते भी जाते हैं क्योंकि फिर बाद में कन्फ्यूज़न होगा कि ये स्विच का वाला पार्ट है, ठीक है। अब आइए ज़रा देखते हैं, ठीक है ना। स्विच ये किसका है, इफ़ का पार्ट है, ठीक है। इसमें कन्फ्यूज़न होगा इसलिए हमने पहले ही लिख दिया कि ये किसका पार्ट है, ये नहीं कर्ली ब्रेस हम किस पे बंद कर रहे हैं। तो मैंने पहला केस बनाया, केस वन, ये किसका है, और यहीं पे लगा दो ब्रेक क्योंकि हमें लगाना पड़ेगा। फिर लगाया केस टू, इसमें भी लगा दे ब्रेक, ठीक है। फिर केस थ्री, फिर लगाया ब्रेक, ठीक है। टोटल केस फोर भी लगा देते हैं, फोर भी बनाते हैं, ये भी ब्रेक। और मैं सारे केसेस बना देता हूँ। एक केस और बनाते हैं फाइव का, और ये भी बना देते हैं, ब्रेक कर देते हैं कि यहाँ से बाहर आ जाए, और एक डिफ़ॉल्ट बना देते हैं, ठीक है। डिफ़ॉल्ट में मैंने बताया कि invalid choice, sorry wrong choice, और ये मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, स्लैश एन लगा दिया, जिससे एक मैसेज आ जाए। और यहाँ से ब्रेक करने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है, देख लेते हैं। चलिए, अब मैंने बोला कि अगर विड्रॉ करना है तो यानी यहाँ पर हम विड्रॉ का कोड करेंगे, यहाँ पर होगा तो डिपॉजिट कोड करेंगे, यहाँ पर चेक बैलेंस का कोड करते हैं, और यहाँ पर हम लोग किसका, पिन जनरेशन कोड करते हैं, और ये होगा हमारा एग्जिट का। तो एग्जिट के कोड के लिए हम लोग क्या करेंगे, यानी हमें बाहर भेजना है तो हमें यहाँ पर कहीं, यहाँ पर थैंक्स फॉर यूजिंग वाले पार्ट पे भेजना है। तो इसके लिए मैं अभी देखता हूँ क्या करना है, बट सबसे पहले हम लोग क्या आते हैं यहाँ पे और विड्रॉ के लिए हम लोग लेते हैं अमाउंट। तो जब भी विड्रॉ, देखिए ये जो केस वन है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान से देखना है, ठीक है। तो केस वन के लिए हमने क्या बोला कि यूज़र से हम क्या मांगने वाले हैं, मैसेज देने मांगने वाले हैं, अमाउंट मांगने वाला है एक्चुअली में, कि ज़रा इंटर योर अमाउंट, ठीक है, ठीक है ना। तो हम लोग सबसे पहले क्या बोलने वाले हैं, प्रिंटफ, और ये बोला मैंने इंटर विड्रॉ अमाउंट, ठीक है, और स्कैनएफ लगाया। अब इसमें ध्यान से देखिए Validation हम लोग को लगाने हैं, तो एंड सॉरी यहाँ पर परसेंट डी, यहाँ पर बोला मैंने एंड ए एम टी अमाउंट में आएगा, और जो पहला होगा जो Validation लगाएंगे वो ये लगाएंगे कि अब हुआ ये कि सीधे हम लोग कर सकते हैं, डायरेक्ट हम एक बार कर सकते हैं कि मैंने बोला कि भाई ठीक है balance is equal to balance minus amount निकाल दो और यहाँ प्रिंट कर दो, printf withdraw completed कलेक्ट योर योर कैश, ठीक है, and and updated balance is percent D के साथ बैलेंस की वैल्यू यूज़र को पता चल जाएगा कि भाई इतना अमाउंट हमारा हुआ। स्लैश एन। अब देखिए जैसे ही अब हम आपको एक काम करके दिखाते हैं, स्लैश एन किया हमने इसको लिए भी और यहाँ से हमारा ब्रेक हो रहा है। अब इस प्रोग्राम में देखिएगा प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये है, मैं आपको एक एक करके Validation दिखाता हूँ। सबसे पहले रन कराया, यहाँ तक में क्या हुआ, पिन नंबर में होगा four one four six nine, ये मेरा पिन नंबर था, मैंने इंटर किया, मेरा सब कुछ सही रहा। इंटर योर चॉइस, मैंने पहला चॉइस दिया। हमें पता है कि मेरा जो अमाउंट है वो कितना है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, मैंने अभी शुरू में ही दिखाया था। अब मैंने विड्रॉ किया, विड्रॉ किया मैंने कितना, एक सौ बीस रुपये। अब देखिए यहाँ पर गलती क्या हो रही है, सबसे पहली गलती तो यही है, एक सौ इक्कीस रुपये मैंने इंटर कर दिया। चलिए ठीक, अब क्या होगा ज़रा देखिए, ये होगा withdraw completed, collect your cash and update balance is this, thanks for using ATM software, बिल्कुल सही है। बट प्रॉब्लम ये है, क्या एक सौ इक्कीस रुपये हम एटीएम से निकाल सकते हैं? आंसर इज नो। तो फिर कैसे इसको रोकें, क्योंकि हम वन ट्वेंटी वन तो रुपीज़ तो नहीं निकाल सकते, कैश कलेक्ट ही नहीं होगा इस तरीके से। तो इसका मतलब ये है कि कभी भी जब हम बैलेंस निकालते हैं तो पहला जो Validation लगाते हैं कैश में वो ये है कि अमाउंट जो होना चाहिए वो हंड्रेड का मल्टीपल होना चाहिए, यानी हंड्रेड का मल्टीपल का मतलब कि हंड्रेड के नंबर सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, इस तरीके से हम वैल्यू निकाल सकते हैं। तो उसका एक लॉजिक है, सिंपल लॉजिक क्या है, ये है कि अगर अमाउंट जो आ रहा है, अगर मैं उसको मॉड कर दूँ हंड्रेड से और इक्वल टू लगा दूँ ज़ीरो, इसका ये मतलब है कि वो हंड्रेड का मल्टीपल है। अगर हंड्रेड का मल्टीपल है तब तो ठीक है, अदरवाइज क्या करना है, एक मैसेज जनरेट कराना है, और वो मैसेज ये है इंटर अमाउंट, ठीक है, enter amount with the with the multiple of hundred, यानी यूज़र को हम ये मैसेज देंगे कि भैया पहला तो रॉन्ग है, आपको क्या करना है, मल्टीपल ऑफ हंड्रेड देना है, ना कि इस तरीके से आप दे सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट जो लॉजिक है वो यहाँ पर ये है कि यहाँ पर एक Validation ये लगाएंगे। अब जरिए देखिए कि इससे क्या फ़ायदा होगा। फिर से चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। वन फोर सिक्स नाइन मैंने पिन नंबर डाला, सब कुछ सही रहा, वन लिखा, विड्रॉ अमाउंट और मैंने एक सौ बीस दे दिया। अब जरा देखिएगा क्या आएगा आंसर, आ रहा है enter amount with the multiple of hundred, यानी एक सौ बीस रुपये नहीं निकल सकता है। Thanks for using ATM software, यानी हमको बाहर भेज दे रहा है, ठीक है। अब मैं करूँगा क्या, यानी कि मेरा पहला Validation लग गया और मैं ये चाहता हूँ कि ये थैंक्स फॉर सॉफ्टवेयर मत भेजे, ये मुझे फिर से, मुझे तुरंत गलती होने पे तुरंत मुझे कहाँ भेज दे, इंटर योर पिन, और बोले कि फिर से आप क्या करिए, करेक्ट अमाउंट डालिए। तो मैंने यहाँ पर बोला कि ठीक है भाई, हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, इसको भेज देंगे कहाँ पे, या तो सबसे स्टार्टिंग भेज देते हैं या सबसे नीचे भेज देते हैं, ठीक है। तो अभी वो देखते हैं क्या होगा। अब पहला Validation लग गया, अब दूसरा Validation गलती क्या हो सकती है जरा देखना। दूसरा Validation क्या हो सकता है, पहला Validation लग गया, दूसरा Validation ये है कि मैंने बोला था कि थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा हम नहीं निकाल सकते, ठीक है। बट हमने क्या किया, अगर मान लो one four, one four six nine किया और मैंने दिया इन अमाउंट निकालने को और मैंने बोला ग्यारह हज़ार रुपये, क्या एक बार में ATM से इतने अमाउंट हम निकाल सकते हैं? आंसर इज़ नो। तो चलिए देखिए, लेकिन जो रिजल्ट है ये तो हमें निकाल देगा। ये बता रहा है कि पच्चीस हज़ार बैलेंस था आपका, ग्यारह हज़ार निकल गया, यानी चौदह हज़ार आपके पास अकाउंट में बचे हुए हैं। Withdraw completed, collect your cash and updated amount is this. ये तो रॉन्ग है। अब इसको कैसे रोकें, यानी हम लोग यहाँ पर एक दूसरा Validation लगाएंगे और दूसरा Validation ये है कि जब यहाँ पे अंदर ही एक पहला मल्टीपल वाला हो गया और दूसरा निकालेंगे, अगर अमाउंट की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू क्या है टेन थाउजेंड है, तब तो ठीक है, अंदर आने दो, क्लियर है। अदरवाइज यहीं पे हम एक लगाएंगे इल्स पार्ट, क्या लगाएंगे, इल्स पार्ट यहाँ पे, और बोलेंगे, क्या बोलेंगे कि प्रिंटफ तो max limit, limit of max limit of withdraw is ten K, ठीक। ये हमने एक मैसेज दे दिया। अब यूज़र को समझ में आ जाएगा कि दस हज़ार से ऊपर का अमाउंट हमें नहीं देना है। चलिए भाई अब अमाउंट इस बार देते हैं। तो दूसरा Validation ये है वन फोर सिक्स नाइन, मैंने पासवर्ड डाला अपना, पिन नंबर, विड्रॉ के लिए आया, पहला चॉइस बोला और मैंने कहा ग्यारह हज़ार से ऊपर। चलिए रॉन्ग आना चाहिए, आ, पहला तो मल्टीपल वाला ही आ गया। अब आप समझ गए होंगे ग्यारह हज़ार से ऊपर वाला Validation चलेगा तो भी काम नहीं करेगा, ठीक है। फिर से करते हैं, इस बार वन फोर सिक्स नाइन पासवर्ड डाला, इस बार वन किया, one sorry one one eleven thousand. क्या बोल रहा है, max limit of withdraw is thousand K. अब यानी ये भी Validation लग गया, क्लियर। इसका मतलब ये हमारा सही हो गया। अब एक काम करते हैं कि मेरे पास फिर से मैंने किया नेक्स्ट Validation क्या है, ये है, चॉइस किया वन, इसने कहा मुझे पच्चीस हज़ार ऑलरेडी अमाउंट में है और मैं निकाल कितना रहा हूँ छब्बीस हज़ार। क्या मैं निकाल सकता हूँ? मेरे पास बैलेंस में कितना है twenty six, twenty five thousand है और हम निकालने कितना रहे ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, या मैं कह सकता हूँ थर्टी थाउजेंड। अब ये अलाउ कर देगा, ठीक। अभी देखिएगा कैसे, ये देखिए, ओके हाँ थर्टी थाउजेंड एक बार में नहीं कर सकते। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा Validation का ये भी ध्यान रखना है कि ओके, टेन थाउजेंड से पहले एक Validation और लगाते हैं, वो ये है बैलेंस का, यानी माइनस में लगा देंगे। तो यहाँ पर यहाँ इसने रोक दिया, बट अगर मान लेते हैं कि पच्चीस हज़ार की बजाय मेरे पास अमाउंट कितना होता, छः हज़ार होता, तो छः हज़ार तो अलाउ कर देता। तो मैंने यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट लगाया कि अगर अमाउंट की जो वैल्यू है लेस देन बैलेंस है तब तो ठीक है, ठीक है, यानी अमाउंट की जो बैलेंस की वैल्यू है वो लेस देन टेन बैलेंस के कम है तब तो ठीक है, तब उसे आने देना है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोलना है इस जगह पर, और एक और इल्स लगा देना है इस जगह पर। तो एक तो इल्स हमने लगा दिया मैक्स लिमिट के लिए, एक यहाँ और लगा देते हैं और लगाते हैं इल्स, और यहाँ पर बोला प्रिंटफ कर्ली ब्रेस लिख देते हैं स्लैश एन। अभी देखिएगा क्या होने वाला है, इनसफिशियंट इन योर अकाउंट, ठीक है, इन योर अकाउंट। ये मैंने एक मैसेज दे दिया कि अगर ऐसा कोई अमाउंट डाल रहे हो जो बैलेंस से ज़्यादा है तब ये अपने आप क्या करेगा, मुझे यहाँ पर भेज देगा। तो चलिए देखते हैं, फिर से रन कराया इस बार, और वन फोर सिक्स नाइन पासवर्ड डाला, विड्रॉ करने के लिए आया, मैंने ये दिया, और पच्चीस हज़ार ऑलरेडी मेरे अकाउंट में है, मैंने कितना दे दिया, तीस हज़ार। क्या ये अलाउ करना चाहिए? नो, इनसफिशिएंट बैलेंस आना चाहिए। तो ज़रा देखिए, बता रहा है इनसफिशिएंट बैलेंस इन अकाउंट, यानी पहले तो ये देखेगा, अगर बैलेंस से ज़्यादा हुआ तो फिर आगे देखेगा दस हज़ार से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आपने देखा तीन बैलेंस मैंने यहाँ पर Validation लगाया। पहला Validation ये है कि जो अमाउंट आपको देना है वो हंड्रेड का मल्टीपल होना चाहिए, यानी एक सौ बीस रुपये नहीं निकल सकते, एक सौ ग्यारह रुपये नहीं निकल सकता। दूसरा, जो अमाउंट यूज़र मांग रहा है वो उसके अकाउंट से कम होना चाहिए। अब ऐसा ना हो कि पच्चीस हज़ार के बजाय पच्चीस हज़ार वो सीधा एक बार में निकाल ले या छब्बीस हज़ार निकाल ले, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, तो ये भी हो सकता है। तीसरा पॉइंट ये कि एक बार में दस हज़ार से ऊपर नहीं निकाल सकते, अगर दस हज़ार से कम या बराबर है तब तक तो बैलेंस में आएगा, नहीं तो वो बाहर भेज देगा और लिख देगा max limit of withdraw is ten twenty thousand. तो यानी ये वाला जो इल्स है ये किसका है, इसका है टेन थाउजेंड वाला लिमिट का। दूसरा वाला जो इनसफिशिएंट बैलेंस है वो amount is less than balance वाला है, और ये वाला जो enter amount with the multiple of hundred है वो ये वाला है, यानी इससे ऊपर का अमाउंट हम नहीं निकाल सकते। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि ये हमारा विड्रॉ का लगभग कंप्लीट हो चुका है। बट हम इसको क्या करते हैं, रन करा के देखते हैं फिर से, और इस बार हम प्रॉपर काम करते हैं। वन फोर सिक्स नाइन एंटर किया, विड्रॉ के लिए आया, कैश विड्रॉ वन, मैंने बोला अमाउंट दे दो। अब मैं प्रॉपर निकालता हूँ रिकॉर्ड पाँच हज़ार। तो पाँच हज़ार जो है, पहली बात तो देखिए तीनों कंडीशन को हमारे फुलफिल कर रहा है। पहला, हंड्रेड का मल्टीपल है, बिल्कुल सही है, हंड्रेड का मल्टीपल है, पाँच हज़ार मिल सकता है हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के रूप में। दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा ये दस हज़ार से ऊपर का नहीं है, क्योंकि हमारा बैलेंस जो है एक बार में लिमिट हम मैक्सिमम टेन थाउजेंड ज़्यादा नहीं निकाल सकते। और तीसरा क्या है, ये मेरे अमाउंट से ज़्यादा नहीं है, क्योंकि मेरा जो अमाउंट है बैलेंस में वो पच्चीस हज़ार है, तो पाँच हज़ार अगर हम निकालेंगे तो बिल्कुल निकाल सकते हैं, यानी ये बिल्कुल सही है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या आ रहा है, withdraw completed, collect your cash and updated balance is twenty thousand, thanks for using ATM software. Clear? तो पहला जो पार्ट है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब मैं ये चाहता हूँ, ठीक है, अब मैं ये चाहता हूँ कि इसके जस्ट बाद अब हम दूसरे पे काम पे करें, दूसरा काम करें। तो दूसरे काम को करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर केस टू स्टार्ट होगा, ठीक है। केस टू में क्या है, डिपॉजिट है, ठीक है। और डिपॉजिट करने के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, इसमें छोटा सा Validation लगाना है, बहुत बड़ा नहीं है। तो सबसे पहला हम क्या लगाने वाले हैं वो ये है कि जैसे ही सेकंड पार्ट में आते हैं, केस वन टू में आते हैं, यहाँ पर हम मैसेज देंगे print F slash N enter your enter deposit deposit amount, एक मैसेज दिया। ये कहाँ पे आएगा, परसेंट डी ग्रुप में, एंड ए एम टी आएगा, एंड अमाउंट ले लिया। और हमें सबसे पहला यहाँ पर क्या लगाना है, मैं डायरेक्ट लगा सकता हूँ, लेकिन मैंने कहा इसमें एक Validation लगाना है, और Validation ये है, कोई ज़रूरी नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने यहाँ पर क्या लगा दिया, अगर ट्वेंटी थाउजेंड से नीचे है तब तो अंदर आने देना है, इल्स क्या करना है, रोक देना है। क्या रोकना है, print F slash N max limit to deposit is is twenty K, यानी एक बार में आपको बीस हज़ार से ज़्यादा एक्सेप्ट एक बार में नहीं करना है, तो मैक्स लिमिट हो गया। और अगर सब कुछ सही रहा तो, यानी ट्वेंटी थाउजेंड से कम रहा तो मैं क्या करूँगा, balance is equal to balance plus होगा, क्योंकि हम जमा करने जा रहे हैं, तो अमाउंट डिपॉजिट हो गया। और हम यहाँ पर दिखाएंगे print F slash N deposit, ये हो जाएगा deposit completed updated balance इस परसेंट डी के साथ का बैलेंस, ठीक है। चलिए, तो हम लोग क्या करने वाले हैं यहाँ पर, और लेस देन और equal to max limit equal to तक लगा देते हैं, ठीक है, तो ये मैं इक्वल लगा देता हूँ जिससे ये पता चले, और इस बार रन करा देते हैं। अब दूसरे पे आते हैं, वन फोर सिक्स नाइन, दूसरे पे आते हैं और मैंने बोला अमाउंट डिपॉजिट करना है, मैंने कहा पच्चीस हज़ार। क्या मैं जमा कर सकता हूँ? नो, क्योंकि एक बार में बीस हज़ार ही हम एक बार में अलाउ कर रहे हैं। तो ये देखिए क्या रहा है, max limit to deposit twenty K, thanks for using A T M soft. दोबारा रन कराते हैं, इस बार मैं क्या करता हूँ, पच्चीस हज़ार ऑलरेडी मेरे अकाउंट में है, वन फोर सिक्स नाइन, इस बार डिपॉजिट करने गए और इसने कहा, बोला कितना चाहिए जमा करना है, दस हज़ार। ये तो मैं कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ। डिपॉजिट, ओके, रीज़न क्या है, इंटीजर वैल्यू है तो माइनस में वैल्यू आपको जा रही है, समझ में आ रहा होगा, क्योंकि बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ से ऊपर ये वैल्यू एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो खैर इसको हम लोग बाद में लॉन्ग इंटीजर भी बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। वन फोर सिक्स नाइन इंटर किया, इंटर अमाउंट ये दिया, पाँच हज़ार जमा कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ। और आपका अपडेटेड बैलेंस कितना हुआ, पच्चीस हज़ार था, बीस, पाँच हज़ार और जोड़ दिया, कितना हो गया, तीस हज़ार रुपये हो गया। Deposit is completed, updated balance is thirty, thirty thousand. ठीक है, तो ये था हमारा डिपॉजिट का पार्ट। अब आइए ज़रा आते हैं चेक बैलेंस। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि अभी इसमें हम बहुत सारे चेंजेस करने वाले हैं। ठीक है, तो अब आते हैं यहाँ पर, यहाँ तो ये तो बहुत ही सिंपल है, और ये मैंने बोला your outstanding account balance is percent D, मैं इसको लॉन्ग इंटीजर में कर लूँगा बाद में, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ ना, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, यहीं से मैंने उसको ब्रेक कर दिया। ठीक है, तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैलेंस है वो हमारा यहाँ पे काम करेगा। चलिए वन फोर सिक्स नाइन इंटर करते हैं, तीसरे में आते हैं, enter your choice and your outstanding current balance is twenty five thousand. ये आपको पहले ही पता है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमारे पास है। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ चेंज पिन का, और अभी देखिएगा ध्यान से, हम लोग इसमें काफ़ी सारे चेंजेस करने वाले हैं। अभी मैं इसको पूरा सॉफ्टवेयर जैसा डिज़ाइन करूँगा, तो अभी मैं वर्किंग लिख रहा हूँ, फिर आपको देखिएगा इसमें वैसा ही फील आएगा जैसा हम लोग चाहते थे। अब मुझे प्रिंट कर चेंज करना है पिन नंबर, तो मैंने फिर से लिखा print F slash N enter new pin. अब न्यू पिन के पहले हम ओल्ड पिन ले सकते हैं, लेकिन ओल्ड पिन लेकर के ही हम लोग यहाँ पर आएंगे, क्योंकि हम लोग इस वाले पार्ट में तभी एंट्री कर पाएंगे जब हम ओल्ड पिन के बाद आएंगे। तो इसलिए मुझे न्यू पिन के पहले ओल्ड पिन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आई थिंक आप समझ रहे होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि इस वाले ब्लॉक में हम तभी एंट्री करेंगे जब हमारा पिन कंप्लीट सही होगा। तो चलिए भाई, तो मैंने क्या किया, यहाँ पर एग्जिट किया और यहाँ लिखा परसेंट डी। अब अपडेट किस में करना है, एंड जो सिस्टम पिन था उसी में लेंगे, और यहाँ पर एक मैसेज देंगे, और यहाँ पे क्या लिखेंगे भाई, यहाँ लिखेंगे Your pin, pin is updated, log in again, again message देंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, हमें लॉग आउट नहीं होना है। यहीं से मैं क्या करूँगा, गो टू मैं तुरंत भेज दूंगा, स्टार्टिंग में बाहर भेज दूंगा, लॉग आउट कर दूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से लॉग आउट करने वाला हूँ। चलिए देखते हैं, सबसे पहले रन कराया मैंने। अभी ध्यान से देखिएगा, मेरा जो पिन नंबर है वन टू थ्री फोर नहीं था, इंटर करते हैं तो अटेम्प्ट बता रहा है, मैंने कहा वन फोर सिक्स नाइन है, इंटर किया। मुझसे पूछ रहा है क्या करना है, मैंने कहा फोर्थ, यानी पिन नंबर चेंज करना है, इंटर your new pin, ठीक है। मैंने दिया one two three four, clear. Enter किया, इसने बोला your pin is updated, log in again. अब आपसे देखिए फिर से पिन मांग रहा है। अब मैं अगर मैं पुराना पिन देता हूँ वन फोर सिक्स नाइन, तो देखिएगा एरर देगा, बता रहा है ओनली वन अटेम्प्ट लेफ्ट। और ये वन अटेम्प्ट क्यों लेफ्ट बता रहा है, क्योंकि ऑलरेडी आपने एक बार गलती कर ली है, ठीक है। तो अभी देखिएगा इसको मैं एक बार लॉगिन करने पे मैं फिर से उसको मुझे तीन अटेम्प्ट मिल जाना चाहिए, तो वो मैं आपको बाद में करके दिखाता हूँ। अब देखिए मैं वन टू थ्री फोर अगर डालता हूँ तो ये मुझे अलाउ करेगा। ये देखिए वन टू थ्री फोर हमने किया तो इसने क्या किया, जो पुराना पिन था उसने हटा दिया। अब नए पिन के थ्रू वन टू थ्री फोर के थ्रू हम लॉगिन करेंगे। और मैं देख के अब दिखा सकता हूँ, थर्ड अगर मैं चॉइस करूँगा तो मुझे बैलेंस अभी भी मिल रहा है। आई थिंक आप समझ रहे होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारा काम पिन नंबर वाला हो गया, ठीक है, लॉग आउट हो गया। लेकिन आपने देखा होगा कि जब हम लॉगिन कर जा रहे हैं और अगर मैंने उसके पहले एक बार भी गलती कर दी तो, तो मेरे पास अटेम्प्ट अभी भी दो या एक बच रहे हैं। तो मैं क्यों ना ऐसा करूं कि जब वो पर्सन लॉगिन हो जाए, यानी एक बार पिन उसका सही हो जाए, तो उसकी वैल्यू को मैं फिर से क्या कर दूं, पिन ट्राई की जो वैल्यू है तीन कर दूं। यानी जब पिन और जी पिन, यूज़र के गिवन पिन और जो इस सिस्टम की पिन थी दोनों अगर बराबर हो जाते हैं, यानी उसने सही पिन दिया है, तो जब पिन ट्राई करने का जो अटेम्प्ट था वो मैं क्या कर दूँ, थ्री कर दूँ। क्यों भाई? क्योंकि इसके नीचे आने पर ये माइनस हो रहा था, एक कम हो रहा था, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे रोकना है, क्लियर है। अब बात आती है कि पिन भी हो गया, अब मुझे क्या करना है, इससे बाहर आना है। तो बाहर आने के लिए मुझे क्या करना है, एक कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा और वो ये है, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, बाहर आने के लिए मैं यहाँ पर एग्जिट भी लगा सकता हूँ और डिफ़ॉल्ट के पहले काम और कर सकता हूँ। इल्स के बाद ये जो इल्स पार्ट है, यहाँ पे इल्स पार्ट के बाद मैं यहाँ पर एक और बना देता हूँ इंड नाउ, ये एक लेवल और बना देता हूँ इंड का, और मैं बोलता हूँ कि जब इंड हो जाए मुझे हर बार क्या करना पड़ेगा, बाहर भेजना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर बाहर आने के बाद मैं एक मैसेज देता हूँ, प्रेस वन टू कंटिन्यू। अभी मैं समझाता हूँ ये क्या है, यानी ये बाहर ना करे मुझे, जब मैं लॉगिन करूँ तो लॉगिन करने के बाद मुझसे ये पूछे कि अगर आप लॉग, एक काम हो गया मेरा, फिर से क्या आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, परसेंट डी एंड आ, मैं क्या कर लेता हूँ, चॉइस, ठीक है। अगर मैं चॉइस लेता हूँ तो इस चॉइस से पता चल जाएगा कि क्या मैं कंटिन्यू करना चाहता हूँ या नहीं। तो देखिए ज़रा, मैंने सबसे पहले यहीं पर चॉइस किया और चॉइस में मैंने क्या देखा, अगर सी एच की वैल्यू किसके बराबर आती है वन के, इसका मतलब वो ट्राई फिर से चाहता है, अटेम्प्ट यानी ट्राई करना चाहता है। और जैसे ही ये करना चाहेगा तो मैं जिसको कहाँ भेज दूंगा, फिर से स्टार्ट पे भेज दूंगा, यानी स्टार्टिंग पॉइंट पे। लेकिन साथ ही साथ मुझे एक काम और करना है, जो पिन का ट्राई करना है उसकी वैल्यू को फिर से अपडेट कर देना है, कितना, थ्री, जिससे जब वो फिर से कंटिन्यू करे और अगर गलती करे तो पिन को कम से कम कितनी बार ट्राई कर सके, तीन बार। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझिएगा मैं जो बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब इसका फ़ायदा क्या होगा देखिएगा, हर बार जितनी बार हम कुछ भी करेंगे मुझे वो सीधा कहाँ भेजेगा, बाहर भेज देगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो ज़रा, ये जो गो टू स्टार्ट था ये तो ठीक है, अब मैं यहाँ पर केस में एग्जिट करना चाहता हूँ तो मैं सीधे कहाँ भेज दूंगा, गो टू इंड, इंड पे भेज दो बाहर, ठीक है। अगर कोई बाहर जाना चाहता है बीच में ही तो वो बाहर जा सकता है। और यहाँ पर भी वही करूँगा, गो टू इंड, और हर जगह यही करेंगे हम लोग। देखिए मैक्स लिमिट हो गया, काम होने के बाद गो टू इंड, वैसे भी वो वहीं जा रहा था बट हम लोग यहाँ पे करेंगे गो टू इंड, जिससे वो हमसे फिर से पूछे कि आप क्या कंटिन्यू फिर से करना चाहते हो या नहीं। इसमें स्टार्ट भेजना पड़ेगा और यहाँ पर एंड भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारा बैलेंस का भी हो गया और विड्रॉ का बाकी था, देखना ज़रा इससे क्या होगा, अभी देखिएगा आपको समझ में आएगा मैं करना क्या चाह रहा हूँ। गो टू एंड, जिससे वो दोबारा हमसे फिर से आस्क करे कि आप क्या परफॉर्म करना चाहते हैं। चलिए भाई फिर से रन कराया मैंने और इस बार उसने पिन नंबर मांगा, मैंने वन फोर सिक्स नाइन, ये मेरा पिन नंबर है। इंटर योर चॉइस, मैंने बोला थ्री, यानी चेक द बैलेंस, बैलेंस आया और ये पूछ रहा है प्रेस वन टू कंटिन्यू। अगर मैं वन करता हूं तो ये दोबारा मुझसे पिन नंबर मांगेगा। देखिए फिर से मैंने बोला कि मैं फाइव एग्जिट होना चाहता हूँ, फिर से ये बाहर आ गया, और सॉरी पिन नंबर मांग रहा है, तो अटेम्प्ट देख रहे हैं फिर से क्या आ गया तीन। और एक बार देखिएगा फिर से मैं क्या करता हूँ, गलत करता हूँ, देखिए फिर से वन अटेम्प्ट, और इस बार मैं सही कर देता हूँ वन फोर सिक्स नाइन। ध्यान से देखिएगा अटेम्प्ट मेरे फिर से तीन हो चुके होंगे। अब आप कहोगे कि सर कैसे कैसे पता चलेगा, तो एक काम करते हैं, पहले तो मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ। फाइव ये मैंने किया, वन इंटर योर चॉइस, वन किया, वन फोर सिक्स नाइन। अगर मैं इसको गलत दे देता हूँ तो अटेम्प्ट बता रहा है वन टू ही बता रहा है, यानी देखो अब जैसे ही मैं वन फोर सिक्स नाइन करूँगा फिर से मेरे पास अटेम्प्ट उतने ही आ गए, ठीक है। अब मैंने इसको फाइव किया, एग्जिट हो गया, कंटिन्यू नो, तो आप देखिए thanks for using ATM soft आ गया और मैं बाहर आ गया। अगर मैं वन करता तो फिर से ये हमसे पूछता do you want to continue, यानी हर बार मुझसे ये कंटिन्यू कराता, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कर क्या रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो ये टोटल हमारे पास जितने भी वैलिडेशंस थे, जितने भी तरीके के हम लोग Validation लगा सकते थे, मैंने यहाँ पर लगा के दिखाया।
हर बार मैं एंड पे भेज रहा हूँ और कुछ इस तरीके से डिस्प्ले करा रहा हूँ, ठीक है। तो ये हर सारे केसेस में मैं अलग कर देता हूँ जिससे हमको पता चले ये रहा केस। और सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आपका विड्रॉ है, आपको समझ में आ गया होगा विड्रॉ में काफ़ी सारे Validation लगाने, पैसा निकालते समय, जमा करते समय कोई दिक्कत नहीं है, हम आसानी से जमा कर सकते हैं। और विड्रॉ और चेंज बैलेंस भी हमने आपको समझा दिया कैसे करते हैं। ये रहा एग्जिट का और ये रहा उसका। सपोज़ एग्जिट मैंने इसलिए बनाया है कि सपोज़ करिए मान लीजिए आपने एक बार एटीएम में लॉगिन कर लिया, मान लो 1469, अब आपसे पूछ रहा है, अब आप कुछ नहीं करना चाहते हैं तो मुझे कुछ ना कुछ सॉल्व करना पड़ेगा, इसलिए मैंने सीधे यहाँ पर क्या बना दिया 5। मैंने यहाँ पर पूछा ये सीधे बाहर भेज देगा, प्रेस 1 टू कंटिन्यू, मैंने कहा नहीं, कुछ भी टाइप कर दीजिए इसके अलावा, वो एग्जिट कर देगा, हम बाहर आ जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर एग्जिट बनाया। आई होप आप समझ रहे होंगे कि कैसे काम हो रहा है। तो ये था पूरा एक कंप्लीट, अ, प्रोजेक्ट, बट इसमें अभी कुछ चीज़ें हमें बाकी रह गई, वो क्या है? तो पहले काम करते हैं, हर जगह पर वो मांग रहा है प्रेस 1 टू कंटिन्यू, और मैं काम करता हूँ यहाँ न्यू लाइन दे देता हूँ जिससे ये हर बार न्यू लाइन पर मांगे। तो ये भी हो गया। और एक काम करते हैं, पूरे प्रोग्राम को फिर से एक बार रन करा के देखते हैं। चलिए, पिन नंबर 1469 1, विड्रॉ, विड्रॉ करना है। मैंने आपको 3-4 Validation लगा के दिखाए कि 25,000 से ज़्यादा आप नहीं निकाल सकते हैं, 10,000 से ऊपर का बैलेंस आप नहीं निकाल सकते हैं एक बार में, और मल्टीपल होना ज़रूरी है। तो फिर से आते हैं, सारे Validation देख लेते हैं। 120, और ये कह रहा है enter amount with the multiple of 100, फिर कंटिन्यू कर रहा है 1, मैंने 1 किया, दोबारा मांग रहा है 1469। ध्यान से देखिए, आपको दोबारा लॉग आउट कर रहा है, यानी उसी के अंदर आपको नहीं रख रहा है, आपसे फिर से कंटिन्यू करा रहा है। फिर से मैंने बोला, फिर से मैंने बोला इंटर योर चॉइस, मैंने 1 किया, विड्रॉ अमाउंट मांगा, मैंने विड्रॉ अमाउंट इस बार कितना दे दिया, 12,000। ध्यान से देखिएगा क्या होगा, इसने कहा max limit of withdraw is 10,000, एक बार में आप 12,000 नहीं निकाल सकते। 1 किया, फिर कंटिन्यू किया, फिर इसने पिन नंबर मांगा 1469, इंटर किया, चॉइस फिर से मांगा, मैंने फिर से वही विड्रॉ दिया, और इस बार मैं क्या कर रहा हूँ, 30,000 निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप देखिएगा बताएगा insufficient balance in your account, because हमारे पास 25,000 ही है, तो आप यहाँ पर गलतियाँ नहीं कर सकते, यानी तीनों Validation हमारे काम कर रहे हैं। फिर से हम आते हैं पिन नंबर पे, 1469 पिन नंबर था, इंटर योर अमाउंट चॉइस, मैंने 2 किया, डिपॉजिट अमाउंट मांगा, मैंने बोला, आपको बताया भी था कि 21,000 अगर मैं ट्राई करूं तो ये बताएगा मैक्स लिमिट डिपॉजिट 20,000, यानी एक बार में आप 20,000 ही जमा कर सकते हैं। मैंने फिर से कंटिन्यू किया, इस बार 1469, आप देख रहे हैं हर बार लॉग आउट कर रहा है हर एक गलती पर। चॉइस मांगा, फिर से मैंने दिया, इंटर किया, और ये पूरा फील मैं देने की कोशिश कर रहा हूँ कि एटीएम जैसा फील काम करे। डिपॉजिट अमाउंट, डिपॉजिट अमाउंट मैंने बोला कि इस बार हम कितना जमा कर देते हैं, 2000 जमा कर देते हैं, ठीक है। 27,000 हो गया कि 25,000 थे, और मैंने फिर से 1 कंटिन्यू किया, पिन नंबर फिर से मांगा 1469, ध्यान से देखिए सारा काम कर रहा है। अब आते हैं तीसरे पे, थर्ड चॉइस आपका बता रहा है कि आपका जो बैलेंस है आप देख सकते हैं बीस पच्चीस हज़ार था, 2,000 हमने जमा किया, 27,000 पे हैं। फिर 1 पे आए, ये पूरा प्रोजेक्ट उसी तरीके से, मतलब देखिए लॉग आउट हो रहा है लेकिन आपका प्रोग्राम बंद नहीं हो रहा है। वन, फिर कंटिन्यू किया, वन फोर सिक्स नाइन इंटर किया, इसने बोला पिन नंबर चेंज करने को, तो मैंने बोला फोर्थ नंबर, तीन हो गए पिन नंबर। इस बार मैंने one, one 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 four time one माना, इंटर किया, अपडेट हो गया। लॉगिन करने के लिए बोल रहा है। अब इस बार मैं पुराना अगर पिन डालता हूँ तो क्या होगा, वन फोर सिक्स नाइन। ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, ओनली टू अटेम्प्ट्स लेफ्ट, आपका गलत हो गया, जबकि अभी तक हम लोग वन फोर सिक्स नाइन से लॉगिन कर रहे थे। अब मेरा काम किस पे करेगा, फोर टाइम वन से काम करेगा। जरा देखिए, जैसे मैंने फोर टाइम वन किया, आपको लॉगिन करा दिया, यानी मेरा पिन नंबर भी चेंज हो रहा है। अब बात करते हैं इंटर योर चॉइस, यानी फिफ्थ पर, और आप देखिए इससे एग्जिट हो रहा है। क्या कंटिन्यू करना चाहते हैं, मैंने कहा नो, कुछ भी आप वन के अलावा कोई भी नंबर आप पास करेंगे, इंटर करेंगे, thanks for using ATM soft. ठीक है, तो ये आपको पूरा कॉन्सेप्ट अप्लाई कर रहा है। बट एटीएम में जो काम होता है, इसमें एक छोटी चीज़ और रह गई है, वो है एटीएम में जो काम होता है वो सर्वर से होता है, और सर्वर में जब कोई काम होता है तो थोड़ा सा टाइम लगता है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे कुछ ऐसा करना चाहता हूँ कि सर्वर जैसा फील आए, उसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर देखो एक हम लोग फंक्शन क्रिएट करेंगे। जस्ट ऊपर यहाँ पर मैंने बोला वायर्ड प्रोसेस, प्रोसेस नाम का एक फंक्शन बनाया, और मैंने यहाँ पर एक सिंपल सा मैसेज दे दिया प्रिंटफ, थोड़ा सा वो टाइम लगे जिसके लिए मैंने बोला प्लीज़ वेट we are processing, एक मैसेज दे दिया वी आर प्रोसेसिंग, ये मैंने दे दिया। और मैं चाहता हूँ कि थोड़ी देर वेट करे, तो मैंने यहाँ पर डिले लगा दिया। डिले नाम का एक फंक्शन होता है जो मैथ डॉट हैज़ इंक्लूड, इसको हम S T D L I B में भी डाल सकते हैं, डॉट एच हेडर फाइल में डाल सकते हैं, डिले। और मैंने यहाँ पर बोला वन थाउजेंड, यानी एक सेकेंड के लिए क्या करो, वेट करो। अब ये मुझे कहाँ कहाँ जरूरत पड़ेगी इस प्रोग्राम को, यानी इस फंक्शन की हमें कहाँ कहाँ जरूरत है, जहाँ पर भी वेट कराने की हमें ज़रूरत है। यानी मुझे, अब आप देखे होंगे कि कभी भी हम जब यूज़र नेम पिन नंबर डालते हैं थोड़ा सा टाइम लगता है पिन नंबर को एडजस्ट होने में, तो मैंने यहाँ पर भी डाल दिया प्रोसेस कि जब पिन आप चाहो तो यहाँ लगा दो प्रोसेस होने में, यानी कि यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेस हो रहा है। और कहाँ ज़रूरत पड़ सकती है, यहाँ पर ज़रूरत पड़ सकती है। ठीक है, तो सब कुछ अगर सही रहा, ठीक है, तो बैलेंस के पहले यानी जो अपडेट हो रहा है उसके जस्ट पहले ये क्या करे, प्रोसेसिंग का फील हमें फील कराए कि प्रोसेसिंग हो रहा है, यानी अमाउंट में कुछ टाइमिंग लग रही है। और ऐसे ही सेम यहाँ पर भी हम लोग करेंगे प्रोसेस के लिए। अभी आप देखिएगा इसका क्या मतलब होगा। प्रोसेस किया एंड देन लास्ट में जब यहाँ पर भी हो गया, ऐसे ही सेम अमाउंट बैलेंस में भी हम लोग क्या करेंगे, प्रोसेस करेंगे।
प्रोसेसिंग की ज़रूरत पड़ेगी, थोड़ा टाइम लगेगा डेटा फेच होने में और पिन नंबर को अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो यहाँ पर भी मैंने क्या बोला, प्रोसेस कर लो, ठीक है। और आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारे पास प्रोसेसिंग का टाइम अप्लाई हो रहा है, ठीक है। चलिए अब आप देखिएगा इसका क्या मतलब निकलेगा। प्रोग्राम रन हुआ, इंक्लूड स्पेलिंग गलत हुई, डी लगाया, प्रोग्राम सेव किया, रन कराया। इस बार इसने एटीएम पिन नंबर मांगा, मैंने वन फोर सिक्स नाइन दिया। अब आप देखिएगा क्या होगा इसका, ये कह रहा है please wait we are processing. अब आपने देखा जब ये कंप्लीट हो गया तो इस नीचे मैसेज आ गया। तो ये थोड़ा सा एक रियलिस्टिक फील देने के लिए कि मैसेज ये वेट कर रहा है थोड़ी देर, उसने वेट करा करके हमें प्रोसेस दिया। अब मैंने यहाँ पर दिया वन, ठीक है, वन दिया, यानी विड्रॉ करना है। विड्रॉ करते समय मैंने बोला पाँच हज़ार विड्रॉ कर दो। अब देखिएगा जरा, ये कहेगा please wait we are processing and withdraw completed, collect your cash and updated balance this. तो ये थोड़ा सा रियलिस्टिक फील करने के लिए मैंने एक मैसेज दे दिया, please wait for we are processing. थोड़ा सा वेट करा रहा है, उसके बाद ये मैसेज आ रहा है, ठीक है। वन फिर कंटिन्यू किया, इस बार वन फोर सिक्स नाइन मैंने किया, फिर से वेट कराएगा और यहाँ पर देखिए मैसेज आ रहा है। फिर मैंने बोला टू करो डिपॉजिट, डिपॉजिट मैंने बोला कि फोर थाउजेंड डिपॉजिट करना है, आ, कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, वी आर प्रोसेसिंग एंड आप देख सकते हैं deposit completed, updated balance is twenty four thousand, क्योंकि मैंने बीस हज़ार निकाल लिया तो पाँच हज़ार निकाले तो बीस हज़ार बचा, तो चौबीस हज़ार बचे। वन फिर से कंटिन्यू किया, इस बार उसने बोला कि क्या करना है, मैंने बोला one four six nine pin number डाला, प्रोसेसिंग हुई, आपके सामने आ गया। मैंने बोला थर्ड, तीसरा, वी आर प्रोसेसिंग, देखिए we wait, please wait we are processing, ठीक है, and then balance is twenty four thousand. फिर मैंने वन दिया और इस बार उसने बोला कि पिन नंबर चेंज करना है, या वन फोर सिक्स नाइन मैंने पिन नंबर दिया। इस बार उसने क्या किया, वी आर प्रोसेसिंग, फिर से आया एंड यहाँ पर इस बार दिया फोर्थ नंबर, ठीक है। पिन नंबर चेंज करने के लिए one two three four, we are processing, your pin is updated, log in again, one two three four, continue, processing completed. And last में हम क्या करेंगे, फाइव से एग्जिट होंगे <clears throat> एंड वन की बजाय टू करेंगे तो हम इससे बाहर आ जाएंगे। आई होप आपको सारी बात समझ में आई होगी। अब इसमें थोड़ा सा एक पॉइंट और जोड़ देते हैं, वो ये है कि थोड़ा सा जब हमें यहाँ तक हम लोग कर ही रहे हैं तो क्यों ना इसमें थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन ऐड कर दें। और वो कलर कॉम्बिनेशन होगा कि मुझे बस सी लगा देना है, ठीक है। तो मैं बोलूँगा टेक्स्ट कलर, कलर दिया और यहाँ पर दिया सिक्स, ये कलर कॉम्बिनेशन हो गया। अब इसका देखिएगा फ़ायदा क्या मिलेगा। प्रोग्राम रन हुआ, enter your pin one four six nine, processing, आगे चॉइस, मैंने बोला three, we are processing and your current balance is this, press one to continue. Colour आ गया आपके पास, वन किया, फिर से वन फोर सिक्स नाइन, ठीक है, इंटर किया, प्रोसेसिंग हुई एंड देन इस बार मैं एग्जिट होना चाहता हूँ फाइव, फिर कंटिन्यू आया प्रेस करने के लिए और मैंने यहाँ पर इंटर कर दिया थ्री करके, तो आप thanks for using ATM software आ गया।
अब करते ये हैं कि थोड़ा सा इस कलर को और अच्छा बनाने के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, इसमें कुछ वैल्यूज़ ऐड कर देते हैं। वो वैल्यूज़ क्या हैं, सब कुछ वही रखेंगे। टेक्स्ट का कलर हमने चेंज किया है, इस वाले पार्ट में आकर जो सिक्स दिया था उस सिक्स के पहले एक वैल्यू ऐड कर देते हैं माइनस सिक्स। माइनस सिक्स का क्या फ़ायदा होगा ज़रा देखिएगा। बस हम लोग कंप्लीट होने करने वाले हैं प्रोजेक्ट को। ये देखिए पिन नंबर आया वन फोर सिक्स नाइन, इंटर किया, वी आर प्रोसेसिंग आ गया, मैंने बोला three, enter your choice, and आप देख सकते हैं प्रेस वन टू कंटिन्यू, ध्यान से देखिए तो ये ब्लिंक कर रहा है। माइनस लगाने का ये फ़ायदा है और कलर भी हमारा चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपने प्रोजेक्ट को बना सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। मैंने यहाँ पर फाइव बोला, कंटिन्यू करना था वन मैंने बोला, बिल्कुल सही है, या टू करके बाहर आ जाते हैं। अब आप देख सकते हैं thanks for using ATM software, और आप इससे बाहर आ गए। तो ये था पूरा प्रोजेक्ट। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसमें मैंने एक फंक्शन यूज़ किया है डिले, जिसका काम है प्रोग्राम को थोड़ी देर के लिए रोकना, प्रोसेसिंग को रोक देना, और ये मिली सेकेंड में समय लेता है। मैंने एक हज़ार लिखा है, यानी एक हज़ार मिली सेकेंड होता है। अगर आप इसके बारे में और पढ़ना चाहते हैं तो आप डिले फंक्शन के बारे में यहाँ पर क्लिक करिएगा, आप यहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो डिले को आप S T D L I B में भी देख सकते हैं और डॉस डॉट एच के अंदर भी होता है। तो ये आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। दूसरा, ऐसे ही हमारे पास टेक्स्ट कलर नाम का फंक्शन है जो क्या करता है, कलर एक्सेप्ट करता है। तो मैंने रियलिस्टिक थोड़ा सा फील देने के लिए मैंने प्रोसेसिंग अप्लाई किया। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अपने दोस्तों में इसको शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको किसी भी तरीके के सजेशंस हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.